Hello good morning students. Last video में हमने पटोला के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी ली थी, जैसे कि मोक्सा और निर्मल थे जो सलाईवाड़ा पाटन में रहते थे और उसके बरसों से वहाँ पे उसके फैमिलीज वाले रहते हैं और वो वही काम करते हैं, पटोला को ही वीविंग का काम, उसे हैंड से हैंडीक्राफ्ट का वर्क, वो सब वर्क, बांधनी का वर्क, वो सब वहाँ पे रहते हैं और यही काम करते हैं बरसों से। और उसकी जनरेशन के बाद जनरेशन वही काम करती है और सीखती है। वैसे ही मोक्षा और निर्मल भी वहाँ पे बस पहले स्कूल जाते थे, स्कूल आने के बाद वो पटोला की जो उसके मम्मी पापा वीविंग करते थे उसमें हेल्प करते थे और उसे उसके मम्मी पापा की हेल्प करते थे ये वीविंग काम में। और जो पटोला का वर्क है उसके बारे में कितने गुजराती जो पोइट है उसने कितनी सारी पोइट्रीज लिखी है, जैसे कि छेला जीरे मारी हारू पाटन थी पटोला मोंगा लाव, जो ये वाली भी फेमस है। वैसे ही यहाँ पे आपको पूरी प्रोसेस दी हुई है पटोला की कैसे बनता है। तो यहाँ पे जो सिल्क के थ्रेड होते हैं मालबेरी ट्रीज में से निकलते हैं, वो बन निकलते हैं और उसे सेपरेट किया जाता है और उससे ऐसे रिंग में सेपरेट करते हैं। उसके बाद उसकी वीविंग स्टार्ट करते हैं, डाइंग करते हैं। डाई करने के बाद उसकी वीविंग करते हैं और पूरा जब वीविंग हो जाता है उसके बाद उसमें डिज़ाइन करते हैं, स्टोन लगाते हैं और स्टोन लगाने के बाद पूरा पटोला रेडी हो जाता है। पटोला एक की एक खासियत ये है कि जो पटोला होता है उसे हम जो भी हमारे कपड़े होते हैं उसे हम एक ही साइड पे पहन सकते हैं, बट पटोला की जो डिज़ाइन होती है वो दोनों साइड सेम लगती है, इसलिए हम उसे दो साइड सेम पहन सकते हैं। और वैसे ही हमने लास्ट वीडियो में थोड़ा बहुत उसके बारे में ज़्यादा जानकारी ली थी। तो बांधनी का वर्क कैसे बनता है, तो बांधनी वर्क में क्या करते हैं, जो पटोला में जैसे मालबेरी सिल्क में से वाइट कलर के सिल्क के थ्रेड लेकर आते हैं उसे आउटसाइड में निकाले जाते हैं। उसके बाद जो बांधनी वर्क होता है उसे एक छोटी छोटी बूंदे में एकदम क्रॉस में या हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली उसे फिर ग्रिड किया जाता है। उसके बाद उसे डाई किया जाता है और उसके बाद उसके कपड़े बनाए जाते हैं। और उसके बारे में एक पोइट्री गुजराती कहते हैं कि पड़ी पटोले भात फाटे पण फीटे नहीं, यानी कि पटोले का वर्क ऐसा होता है कि जो एक बार वो वर्क हो जाता है तो वो टूटता है लेकिन फीट यानी कि बिगड़ता नहीं है, ऐसे उसकी कहावत यहाँ पे एक है। वैसे ही हैंडीक्राफ्ट is in danger, अब के समय में यानी कि अभी के समय में जो हैंडीक्राफ्ट है वो डेंजर में है। क्यों ऐसा होता है? तो in the preparation of Patola care and patience are required for the skill of weaving, designing and dyeing. जो पटोला की प्रिपरेशन होती है उसके लिए उसे बहुत ही केयर की जाती है, केयर करनी पड़ती है और काळजी बोलते हैं, वो रखनी पड़ती है, क्योंकि उसकी जो एक स्किल होती है, उसके लिए एक स्किल रिक्वायर्ड होती है वीविंग की, डिज़ाइनिंग की और उसे कलर करने की। It is a hard work of many days और ये बहुत हार्ड वर्क है जो कितने दिनों तक चलता है। Mulberry silk and colours are very costly. जो मालबेरी सिल्क होता है और उसके कलर्स होते हैं वो बहुत ही कॉस्टली होते हैं। So Patola are sold are at very high cost. उसकी वजह से जो पटोले रेडी होते हैं, पटोले की साड़ी जो रेडी होती है वो हाई कॉस्टली सोल्ड होती है, बिकती है। Earlier there were seven families connected with his handicraft, but now only three family are trying to keep this handicraft alive. पहले सात सेवन हंड्रेड जैसे फैमिलीज इससे हैंडीक्राफ्ट से कनेक्टेड थे, बट अभी के टाइम में थ्री फैमिलीज जितने ही लोग इससे कनेक्टेड है हैंडीक्राफ्ट में जी रहे हैं। Many people have left this occupations और कितने सारे लोगों ने ये वाला धंधा छोड़ दिया है। क्यों? तो Patola handicraft is not only the pride of Patan. Patola handicraft है वो सिर्फ पाटन का प्राइड नहीं है, but it is the dignity and pride of Gujarat and India. ये गुजरात और इंडिया का भी प्राइड है। यानी कि ये कहा जाता है कि सिर्फ पाटन का ही नहीं, गुजरात और इंडिया का पटोला है वो, उस पटोला का जो वर्क होता है, हैंडीक्राफ्ट होता है, वो गुजरात, इंडिया और पाटन को सबको क्या कर प्रेजेंट करता है और उसके लिए फेमस है। Patola is precious and unique identity of ancient heritage and Indian culture. जो पटोला है वो उसका जो उसका वर्क है, हैंडीक्राफ्ट है, वो सबसे यूनिक और प्रीसियस है और सबसे इंडिया के कल्चर में हेरिटेज है। It is going to be vanished और उसके लिए उसे वेनिश किया जाता है। For that we have to give good price of Patola and help the kasabis. और उसकी वजह से जो उसे वेनिश किया जाता है, यानी कि उसे शाइनिंग किया जाता है और उसे क्या कहते हैं, कसाबीज। Otherwise this precious art will be vanish. और अगर उसे कसाबीज नहीं किया जाता तो उसे वेनिश किया जाता है। ऐसे ही पटोला की थोड़ी बहुत जानकारी इस चैप्टर में दी हुई है, जो आपको ये चैप्टर केयरफुली रीड करना है और कुछ भी समझना है तो आप पूछ सकते हो और आपके पेरेंट्स से भी इसके बारे में डिस्कस कर, कर सकते हो और आपके ग्रैंड पेरेंट्स होंगे उसके वो तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे सकते हैं, इसलिए आपको उससे भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए और इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेनी चाहिए। ओके, तो आज हम यहीं पे हमारा पोर्शन कंप्लीट करते हैं और इस चैप्टर का वर्कबुक में जो भी पोर्शन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.